इस वक्त की जो सबसे बड़ी खबर आ रही है वो यही इशारा कर रही है कि शायद मोदी सरकार पर संकट मंडरा सकता है। ये कैसे होगा, एक बड़ी खबर आ रही है टीडीपी और जेडीयू को लेकर। बहुत ध्यान से सुनिएगा, ये दोनों पार्टियाँ इस बार एनडीए गठबंधन का हिस्सा हैं। टीडीपी यानी तेलुगु देशम पार्टी जो कि आंध्र प्रदेश की पार्टी है, और यही पार्टी आंध्र प्रदेश की असेंबली इलेक्शन में भी सत्ता में आ रही है, और यही पार्टी लोकसभा के चुनाव में आंध्र प्रदेश में अच्छा खासा प्रदर्शन भी कर रही है, 16 सीटें लेकर आ रही है। इसके अलावा बिहार में जेडीयू अच्छा कर रही है, बिहार में जेडीयू की 16 सीटें आ रही हैं। तो अब इस हिसाब से देखें टीडीपी और जेडीयू को मिलाकर तो 32 सीटें हो जाती हैं। खबर यह आ रही है कि पीडीपी यानी कि जो महबूबा मुफ्ती की पार्टी है और जम्मू कश्मीर में फारूक अब्दुल्ला की जो पार्टी है, वो यहाँ पर दोनों से संपर्क में, यानी टीडीपी और जेडीयू से संपर्क में है। और यह भी हो सकता है कि अगर इन दो पार्टियों ने पाला बदला तो जो समीकरण देख रहे हैं, जो मैजिक फिगर है दो सौ बहत्तर सीटों का, वो मैजिक फिगर गड़बड़ हो सकता है। इस वक्त जो तस्वीर उभर कर सामने आ रही है, इंडिया गठबंधन करीब करीब 245 सीटों के आसपास है, और अगर इनकी 32 सीटों को आप मिला देते हैं तो बहुत इजीली इंडिया गठबंधन 272 के मैजिक फिगर को क्रॉस कर सकता है। अदर्स में जो 20 सीटें आ रही अदर्स को, अगर उन 20 सीटों में से ज्यादातर देखें, क्योंकि उन अदर्स में से कुछ सीटें तो सीपीआईएम एम के खाते में गई हैं, कुछ सीटें ऐसी हैं जो बीजेपी से बगावत करके लड़ने वाले लोग हैं वो जीत रहे हैं, कुछ सीटें ऐसी हैं जहाँ पर बीजेपी फाइट में थी ही नहीं, इसमें कुछ नॉर्थ ईस्ट की सीटें हैं और कुछ साउथ की सीटें हैं। ऐसी स्थिति में अगर ये अदर्स भी मिल जाते हैं तो शायद यहाँ बीजेपी का समीकरण पूरी तरह से बिखर सकता है, बिगड़ सकता है और मोदी सरकार में नरेंद्र मोदी की कुर्सी खतरे में पड़ सकती है। क्या ऐसा होगा, इसके लिए तो एग्जैक्ट जो फिगर्स आएँगे आखिर में वो पता चलेगा। लेकिन जो आप जब आप जेडीयू और टीडीपी यानी कि जनता दल यूनाइटेड और तेलुगु देशम पार्टी के सीटों को जोड़ देते हैं तो करीब करीब 32 सीटों पर अभी ये दोनों पार्टियाँ मिलकर लीड ले रही हैं। अगर आप बंगाल चले जाए, वहाँ पर 31 सीटों पर ममता बनर्जी की पार्टी की लीड है, और इस हिसाब से अगर सबको जोड़ देते हैं तो ये मैजिक फिगर 274 पहुँच जाता है, यानी ये सारा फिगर 274 पहुँच जाता है, जो कि जो निर्णायक आंकड़ा है 272 सीटों का, उसको ये क्रॉस कर जाता है। अगर एक लोकसभा अध्यक्ष को भी आप माइनस कर देते हैं, चलिए वो क्योंकि वो न्यूट्रल कुर्सी होती है, ना वो पक्ष का होता है ना विपक्ष का होता है, अगर वो भी माइनस कर देते हैं तब भी इंडिया अलायंस के पास एक अच्छा खासा फिगर बन सकता है, सरकार बनाने के लिए दावा किया जा सकता है। अब यहाँ पर यही पेच फंस रहा है कि क्या इंडी अलायंस के पास, इंडिया गठबंधन के पास इतना फिगर आ जाएगा कि वो सरकार बनाने की हालत में पहुँच जाएगी, क्योंकि अगर सरकार बनाने की हालत में उसे पहुँचना है तो उसके लिए आवश्यक यह है, कांग्रेस के लिए आवश्यक यह है कि जेडीयू को तोड़ दे, टीडीपी को तोड़ दे। और इसके अलावा एक और गौर करने वाली बात है, ओडिशा में दो सीटें बीजेडी को आ रही है, बहुत ध्यान से सुनिएगा, ओडिशा में दो सीटें बीजू जनता दल को आ रही है और बीजू जनता दल इंडिया अलायंस का हिस्सा नहीं है, जो आप अदर्स में उसके उस, उसे देख रहे हैं ना, उसकी दो सीटें हैं। अगर बीजू जनता दल ने, क्योंकि बीजेपी के साथ झगड़ा चल रहा है इस वक्त ओडिशा में उसका, बीजू जनता दल ने गलती से भी इंडिया अलायंस को सपोर्ट कर दिया तो ये फिगर 276 भी पहुँच सकता है। इसलिए यहाँ पर बहुत सावधान रहना होगा बीजेपी को और उसकी कुर्सी पर, उसके लिए बहुत बड़ा खतरा है, क्योंकि प्रधानमंत्री की कुर्सी पर, नरेंद्र Modi की कुर्सी पर यहाँ खतरा सीधे खड़ा हो गया है। अब बड़ी बात यह कि जो बीजेपी 400 सीटों के आसपास की उम्मीद लगाकर बैठी थी, वो 400 सीटों की उम्मीद यहाँ पर पूरी तरह से चकनाचूर हो गई है। इंडिया अलायंस की जो अभी स्थिति है वो नेक टू नेक फाइट में है। और सबसे खास बात, इस वक्त भी जब डेढ़ बजने को है, उस वक्त भी यहाँ पर 100 सीटों के 100 सीटों पर जो फाइट चल रही है वो करीब 1000 से 2000 वोटों के बीच की है। यानी बीजेपी की जो लीड है वो 1000 से 2000 वोटों के बीच है। तो ये क्लोज कंटेस्ट दिखा रहा है और यही दिखा रहा है कि हो सकता है आखिरी वक्त में पासा पलट भी जाए, आखिरी वक्त में चीजें और नजदीक हो जाए। और बीजेपी के लिए खतरा यहाँ पर उत्तर प्रदेश में आरएलडी भी है, क्योंकि आरएलडी भी दो सीटों पर जीत रही है। और अगर लोजपा ने भी साथ छोड़ दिया, क्योंकि पाँच सीटों पर लोजपा आगे चल रही है, लोजपा ने भी साथ छोड़ दिया, चिराग पासवान अगर रामविलास पासवान की तरह मौसम वैज्ञानिक बन बन जाते हैं यहाँ पर, तो भी नुकसान हो सकता है बीजेपी को। लोजपा के साथ छोड़ने की संभावना तो कम है, क्योंकि अभी टीडीपी और जेडीयू से सीधे कांग्रेस नेतृत्व संपर्क में है, जो खबर आ रही है। लेकिन एक खतरा यहाँ पर पैदा जरूर हो सकता है एलजेपी को लेकर, अगर उसने भी साथ छोड़ा तो। ऊपर से इस वक्त महाराष्ट्र में भी अगर आप देखेंगे तो जो एनसीपी गुट है, जो जिस एनसीपी गुट को तोड़ा था अगर बीजेपी ने, उस एनसीपी गुट के पास एक सीट है। और जिस शिवसेना गुट को तोड़ा था, यानी कि शिंदे गुट को, अगर वो शिंदे गुट भी साथ छोड़ दे तो छह सीटें उसकी हो जाती हैं। अगर इस तरह से जोड़कर देखा जाए तो 300 के करीब महागठबंधन पहुँच सकता है। लेकिन इसके लिए जरूरी तभी, ये तभी मुमकिन हो पाएगा जब इन सारी पार्टियों को कांग्रेस नेतृत्व तोड़ पाए या कोई ऐसा इंडी अलायंस का कोई ऐसा नेता हो जो इन सारे दलों को यह भरोसा दे सके कि हम अगर मिलकर सर, सरकार चलाए तो शायद कुछ बेहतर हो सकता है। लेकिन इसकी संभावना बहुत कम नजर आ रही है। तो नजर बनाए रखिएगा NMF News पर, हम आपको अपडेट देते रहेंगे।